Good evening students. तो उत्तराखंड ऑनलाइन एसआई का जो बैच है उसमें आपका स्वागत है। आपको जानकारी भी होगी, फिजिकल चल रहे थे और अब उसका रिटर्न एग्जाम होना है, उसकी प्रॉपर कोई डेट अभी नहीं आई। आज मैं एक कॉमन पेपर आपके साथ डिस्कस करूंगा। जैसे कुछ लोग स्क्रीनिंग का पेपर देते हैं, कई इस तरीके के जो पेपर हैं जिसमें जनरल स्टडी आती है, तो उसी को आधार बनाते हुए एक पेपर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। वैसे प्रॉपर ये उत्तराखंड एसआई बैच के लिए बनाया गया है, तो इस बैच में, इस पेपर में करंट को ज़्यादा रखा गया, क्योंकि करंट अफेयर से जो क्वेश्चन आते हैं मैं देखता हूँ कि वो डिस्कस नहीं होता क्लास में भी बहुत ज़्यादा, और स्टूडेंट कहीं ना कहीं वहाँ पर लैग कर जाते हैं, उनका लूप होल होता है। तो इसमें करंट अफेयर है, कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन हैं, हिस्ट्री के हैं, पॉलिटी के हैं, उत्तराखंड के क्वेश्चन हैं, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स। तो एक बैलेंस पेपर बनाने का प्रयास किया गया। तो नीतीश जी, ये लाइव क्लास है, स्क्रीन पे क्वेश्चन आते रहेंगे। Welcome HP Singh ji. तो क्वेश्चन को देखकर आपको आंसर देना है, अपने विवेक का प्रयोग करना है, क्वेश्चन को बहुत कूल होकर पढ़ना है, कोई जल्दी नहीं है, बहुत ही समझदारी का परिचय देते हुए आप आंसर देने का प्रयास करेंगे। तो मैं शुरुआत करता हूँ। यहाँ पर पेपर बड़ा पेपर है, तो पेपर बड़ा है तो ज़्यादा स्पीड भी नहीं, मतलब बहुत धीरे भी नहीं चलना है। तो यहाँ कहा गया है कि केंद्रीय गृह मंत्री यानी central home minister Amit Shah द्वारा अगस्त 2024 को लद्दाख में एक नया जिला बनाया गया है। तो उस जिले का नाम क्या है? देखिए, करंट अफेयर में आप लैग करेंगे, बस आपको ये ध्यान रखना है कि आप इस करंट अफेयर को अपडेट कर लेना। तो उस नए जिले का जो नाम है वो जास्कर है, जास्कर है ना। तो ये ध्यान रखना है आपको, जास्कर नया जिला बना है। जब करंट अफेयर के क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे फिर आप अपने से आंसर देना शुरू करेंगे। काइट ने केरल के पब्लिक स्कूलों के लिए 22 अगस्त 2024 को कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम पेश किया है? तो उसका आपको नाम बताना है, वो कौन सा किया है। हाँ, माँ बाराही जी, प्लीज़ क्वेश्चन का नंबर डालते रहेंगे, क्योंकि आपने सी आंसर दिया है और मुझे अभी ये नहीं पता कि आप पहले का आंसर दे रहे हैं या दूसरे का। क्वेश्चन नंबर डालते रहेंगे और दूसरे का जो आंसर है काइट जेएनयू है, दूसरे का आंसर ये है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएंगे उसमें आप क्वेश्चन के नंबर आप डालते रहेंगे। महाराष्ट्र में 18 अगस्त 2024 को उद्घाटन किए गए पहले सोलर विलेज का नाम बताइए।
सोलर विलेज का नाम बताइए। महाराष्ट्र की बात हो रही है, मराठी वहाँ की भाषा है, मराठी वहाँ की लिपि है, मराठी भाषा है, लेकिन लिपि उनकी भी देवनागरी है। तो देवनागरी लिपि में किस तरीके से लिखते हैं, है ना। जैसे मेरी भी एक बार जर्नी हुई वहाँ पर, तो डीजल को लिखते हैं डीजल, पानी को लिखते हैं पानी मराठी में। तीसरे का आंसर दो लोगों का, धर्मेंद्र पंवार जी का आया है और हाँ आपका ए आंसर आ रहा है और बिल्कुल राइट आंसर है। आगे की ओर बढ़ते हुए शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश वाले 15 अगस्त 2024 को किसका उद्घाटन उन्होंने किया है? तो क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर क्या हो सकता है? NPSS। तो इसका आंसर ए है। काफ़ी स्टूडेंट मेरे साथ लाइव जुड़ चुके हैं और आप अपने यहाँ जोर आजमा सकते हैं, है ना। गुजरात में 10 अगस्त 2024 को मनाई गई वर्ल्ड लायन डे समारोह में किस प्रजाति के संरक्षण पर ध्यान केंद्रित किया गया? क्या एशियाई शेर है या हिम तेंदुआ है, भारतीय हाथी है या बंगाल टाइगर? तो वर्तमान की स्थिति देखते हैं तो भारत के अंदर, आशा जी welcome, Bengal tiger काफ़ी हैं, टाइगरों की संख्या भारत में घटी नहीं बल्कि बढ़ी है। लेकिन जो एशियाई शेर हैं, एशियाई शेर इसका आंसर है, इसके प्रोटेक्शन पर विशेष ध्यान दिया गया है, तो सी इसका आंसर है। बिल्कुल लेटेस्ट क्वेश्चन है। 7 अगस्त 2024 को की गई घोषणा के अनुसार किन दो राज्यों ने में नए मयूर अभ्यारण्य को अभ्यारण्य सेंचुरीज कहते हैं, तो कौन कौन से दो स्टेट हैं उनके नाम बताने हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 6 आपको बताना है। Kusumlata ji welcome. Question number 6 का आंसर क्या हो सकता है? 6 का देखो, यहाँ भाग्य भी आजमाएंगे लेकिन गलत आंसर देने से बचेंगे। तो तमिलनाडु और आंध्रा नहीं है, इसका आंसर ये है। देखिए यहाँ पर आपदा प्रबंधन बीमा योजना है ना, यानी डिजास्टर मैनेजमेंट इंश्योरेंस योजना जो चलाई गई है, इसका नाम आता है यहाँ पर नागालैंड। करंट अफेयर बहुत टाइट है आप लोगों का, तो सभी बच्चों से मैं कह रहा हूँ एग्जाम में जितने करंट अफेयर के क्वेश्चन आने की संभावना है, इस पेपर को पब्लिक कर दिया जाएगा, लेकिन सारे पेपर पब्लिक नहीं किए जाएंगे। तो आपको jeet ias की ऐप पे आपको अपने कोर्स में सारे पेपर मिल जाएंगे।
26 जुलाई 2024 को लॉन्च किए गए 500वें सामुदायिक कम्युनिटी रेडियो स्टेशन का नाम क्या रखा गया है? चलो इन क्वेश्चनों को मैं ऐसे ही कर देता हूं। तो अपना रेडियो 90 FM। 24 जुलाई 2024 को घोषित एंटी पेपर लीक विधेयक है ना, प्रस्तावित न्यूनतम जेल का प्रावधान है। हमारे सामने एक बहुत बड़ी समस्या ये आ रही है कि बहुत से पेपर लीक होते थे, हो सकता है अभी भी होते हों, क्योंकि भारत में क्या नाम था, हकीम सिंह, मुझे याद भी नहीं आ रहा है, जैसे लोगों का अभाव नहीं है। जेई नीट का पेपर भी लीक हुआ, ये भी आपको पता रख है। तो 10 वर्ष का कमलेश जी आप आंसर दे रहे हैं, हाँ ये बिल्कुल राइट आंसर है, न्यूनतम 10 वर्ष की सजा का प्रावधान है। लेकिन अभी तो मैंने देखा नहीं जिसको सजा मिली है। मांसाहारी भोजन की बिक्री और खपत पर 15 जुलाई 2024 को प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला शहर कौन सा बना है? तो बच्चों जहां पर मांस यानी नॉन वेज की ना बिक्री होगी ना उसका प्रयोग किया जाएगा, विश्व का पहला सिटी। अब देखिए आप इमेजिन कर सकते हैं, बनारस, जयपुर और अमृतसर की यदि हम बात करते हैं तो लोग यहाँ शराब का सेवन करते हैं, लेकिन गुजरात में शराब का सेवन नहीं होता। अब जब आदमी शराब का सेवन नहीं करेगा, शराब का सेवन नहीं करेगा तो उल्टी चीज सीधी चीज नहीं खाएगा। तो ये पालीताना जो है ये गुजरात में है और गुजरात ये गुजरात में है, तो यहाँ पर ये बंद किया गया है। और ब्रिटिश काल में ये प्रिंसली स्टेट यानी देसी रियासत होती थी। विश्व का सबसे बड़ा रामायण मंदिर परियोजना कहाँ स्थित है? ठीक है, तो बिहार के अंदर जो पूर्वी चंपारण है बिहार, ये यहाँ पर है, तो ये आप ध्यान रखिए। हाँ, यहाँ स्पीड थोड़ी सी मैंने तेज की है करंट में, क्योंकि हाँ देखिए, मोहन यादव द्वारा 5 जुलाई 24 को लॉन्च किए गए मोबाइल ऐप का नाम क्या है? क्वेश्चन नंबर 12, प्लीज क्वेश्चन का नंबर डालते रहेंगे। 12 का आंसर क्या हो सकता है? तो इस जो मोबाइल ऐप बनाई गई है इसका नाम लोकपथ मोबाइल ऐप है 28। अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री शिंदे द्वारा मुख्यमंत्री माझी लड़की बहन योजना, तो यहाँ भी एक क्वेश्चन बन सकता है, बनता है, माझी लड़की बहन योजना किस स्टेट में है? महाराष्ट्र में। तो इसकी जो एज है उसमें परिवर्तन किया गया है और इसमें योजना में 65 वर्ष तक की महिलाओं को शामिल किया गया है। नोटा नोटा।
तो देखिए, अब जब हम वोटिंग करते हैं ईवीएम से तो उसमें एक विकल्प नोटा होता है। नोटा का मतलब होता है हमें कोई भी कैंडिडेट पसंद नहीं है। तो यहाँ इलेक्शन कमीशन को भी देखना चाहिए कि आप जिन लोगों को कैंडिडेट पार्टियां नॉमिनेट कर रही हैं और इलेक्शन कमीशन परमिशन दे रहा है, या तो उनके कोई अचीवमेंट नहीं है या उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड है, तो ऐसी स्थिति में आम जनता को राइट है कि वो किसी को भी वोट न देकर नोटा का चुनाव करें। तो ये बड़े डेमोक्रेटिक कंट्री है इंडिया वर्ल्ड का, और उसमें नोटा को प्रयोग किया जा रहा है, तो ये भी एक शोचनीय मुद्दा है। तो इसमें इंदौर मध्य प्रदेश का एक ऐसा शहर है जिसने इस बार लोकसभा के चुनाव में नोटा का सर्वाधिक प्रयोग किया। अब वो कौन सा स्टेट है जिसने गुटखा पान मसाला पर एक वर्ष के लिए बैन लगाया है? लेकिन एक वर्ष के लिए ही क्यों लगाया है? हमेशा के लिए लगाएं और सब लोग लगाएं। जैसे गुजरात ने इंटॉक्सिकेंट पर लगाया है, बिहार ने इंटॉक्सिकेंट लीकर पर लगाया है, तो वो तेलंगाना है, आपको ध्यान रखना है ये तेलंगाना। अब देखिए, अब यहाँ ज्योग्राफी का पहला क्वेश्चन आता है, पृथ्वी के भीतर वह बिंदु जहां भूकंप की उत्पत्ति होती है। क्वेश्चन नंबर 16 किस नाम से जाना जाता है? देखिए ये अर्थक्वेक है, यहाँ से अर्थक्वेक निकलता है, यहाँ से वेव्स निकलती हैं PSL, और इस तरीके से सरफेस पर पहुंचती है। सबसे पहले यहाँ पहुंचती है जहाँ सर्वाधिक नुकसान होता है, तो इस स्थान को हम क्या कहते हैं? तो इसके दो नाम हैं, 16 का सी कह रहे हैं आप, और बिल्कुल राइट आंसर है दे रहे हैं आप फोकस। फोकस इसका नाम है, फोकस। भारत की सबसे बड़ी गल्फ खाड़ी कौन सी है? तो खंबात की खाड़ी गुजरात के पास है, मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु के नीचे, रन ऑफ कच्छ गुजरात के पास और बे ऑफ बंगाल बंगाल। तो यहाँ पर चार दी गई हैं, इसमें सबसे बड़ी खाड़ी के बारे में आप लोगों से पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 17, कमलेश यादव जी, नीतीश, तो आप ये कह रहे हैं खंबात की खाड़ी सबसे बड़ी है। अब मैं देखता हूं, आप लोग भी भाग्य आजमाइए। धर्मेंद्र पवार जी, नीतीश आप डी कह रहे हैं बंगाल की खाड़ी। भाई मेरा सब्जेक्ट ज्योग्राफी तो नहीं है, लेकिन इसका जो आंसर दिया है, है ना, जैसे गुजरात ऐसे होता है। ये रन ऑफ कच्छ है, कच्छ की खाड़ी, इस ये नीचे खंबात की खाड़ी है, ये सी इसका आंसर है। अकबर का शासनकाल जाना जाता है यानी उदारता यानी लिबरल बहुत ज़्यादा, सेकुलरिज्म या ये या ये, तो क्या इसका आंसर हो सकता है? अकबर को आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, 18 का सी आप कह रहे हैं, बिल्कुल राइट आंसर दे रहे हैं आप, बिल्कुल यही इसका आंसर था। अब नेक्स्ट देखते हैं, सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। चिदम्बरा हिंदी में एक नाम आता है उसके लिए, चिदम्बरा, चिदम्बरा हिंदी में, इसके लिए एक ज्ञानपीठ पुरस्कार जो दिया गया ये 1968 में दिया गया था, तो ये आपको ध्यान रखना है। 19 का बी कमलेश यादव जी, बेहतर परफॉर्मेंस के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं। कौन सा नृत्य गुजरात के गरबा नृत्य एवं आसाम के बिहू नृत्य के समान है? तो यहाँ चार नृत्य आपको दिए गए हैं, तो चोफला नेहा कह रही हैं और नेहा जी बिल्कुल राइट आंसर आप दे रहे हैं, चोफला है इसका आंसर। चलो चोफला, उत्तराखंड के क्वेश्चन शुरू हो गए हैं। देखिए यहाँ पर कुछ संख्याएं दी गई हैं, संख्याएं, ठीक, इसमें भिन्न यानी एक्स्ट्राऑर्डिनरी कौन सी है? तो स्टूडेंट्स देखिए, यदि हम इसको देखते हैं तो ये इससे डिवाइड हो जाता है, 11 से ये डिवाइड हो जाता है, 121 आता है यानी 11 का स्क्वायर, ये इससे हो जाता है 25 आता है यानी 5 का स्क्वायर, ये इससे डिवाइड हो जाता है, लेकिन ये इसका आंसर है 12 से 121 डिवाइड नहीं होता, ये एक अभाज्य संख्या है, 21 का डी इसका आंसर था। अब आगे बढ़ते हुए यहाँ पर दिए गए हैं, एक क्वेश्चन दिया गया है, इस क्वेश्चन को हम कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन आपको दिया जा रहा है 3, यहाँ दिया जा रहा है 3, 10, 21, 45, 93 एंड 189। तो इसमें कौन सी संख्या गलत है? अब देखिए, चूंकि यहाँ मैं डायरेक्ट ही बताऊंगा, इसमें आपको टाइम लग जाएगा, तो यहाँ पर इंटू 2 + 3 हो रहा है, तो 6 + 3 यहाँ 9 आना चाहिए। अब इसी सीरीज को चलाता हूँ तो इंटू 2 + 3 ये हो गया है और इंटू 2 + 3 तो ये हो गया है, ये सीरीज चल रही है, तो 10 गलत है और 10 के स्थान पर यहाँ पर क्या आना चाहिए, 9। यहाँ पर विषम को चुनना है। यहाँ पर 4 क्रॉप के नाम दिए गए हैं, मस्टर्ड है, बाजरा, गेहूं है और पेड़ी यानी धान यानी चावल है। तो इसमें डिफरेंट कौन सी है ये आपको छांटना है।
तो 23 का सी आप कह रहे हैं, सभी का आंसर सी आ रहा है। कमलेश जी ए कह रहे हैं। अब भिन्न अलग अलग तरीके से हो सकती हैं। अगर मैं बॉटनिकल पॉइंट ऑफ व्यू से लेता हूं तो बाजरा, गेहूं और चावल ये लेग्यूमिनेसी फैमिली के प्लांट हैं, लेकिन इससे बेहतर ये है, ये खाद्यान्न है, ये भी खाद्यान्न है, ये भी खाद्यान्न है। अगर हम सरसों की बात करते हैं तो ये क्या है? सरसों, तो इससे ऑयल निकलता है, तो इसका आंसर ए आएगा। राइट आंसर इसका ए है, ए। आप ध्यान रखेंगे इस चीज पे, ए इसका आंसर दिया गया है। अब आगे की ओर बढ़ते हुए जनसंख्या दिवस, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाते हैं? तो सबको पता होगा, हाँ, क्योंकि 11 जुलाई 1987 में वर्ल्ड की पॉपुलेशन 5 अरब हुई थी, 5 अरब हुई, तो इसे हम विश्व जनसंख्या दिवस के रूप में मनाते हैं। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वन एकेडमी कहाँ है? तो उत्तराखंड के 4 नगरों के नाम यहाँ पर दिए गए हैं। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वन अकेडमी की बात की जा रही है। क्वेश्चन नंबर 25, नीतीश जी 25, धर्मेंद्र पवार जी आपका सी आंसर आ रहा है और आपका आ रहा है, तो इसका मतलब बिल्कुल सही आंसर आप दे रहे हैं। पुष्पेश पंत को किस क्षेत्र में जाना जाता है? पुष्पेश पंत, पुष्पेश पंत उत्तराखंड का क्वेश्चन है। फिर अगला क्वेश्चन भी उत्तराखंड का है, बागनाथ मंदिर। तो पुष्पेश पंत को जो जाना जाता है अंतर्राष्ट्रीय मामलों के विशेषज्ञ रहे हैं ये ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बागनाथ मंदिर उत्तराखंड के 4 जिलों के नाम यहाँ पर दिए गए हैं। तो बागनाथ मंदिर 27 का डी आप कह रहे हैं, माँ Barahi ji, D Bageshwar, right answer दे रहे हैं आप लोग। भक्त दर्शन वर्तमान उत्तराखंड के किस जिले से संबंधित है? भक्त दर्शन की बात हो रही है, क्वेश्चन नंबर 28, 28 का आंसर क्या हो सकता है? 28 का आंसर क्या हो सकता है? पुरातात्विक। भक्त दर्शन टिहरी से है, सब लोगों का आंसर टिहरी आ रहा है। देखो स्टूडेंट्स, मैं तो हिस्ट्री और कॉन्स्टिट्यूशन दो सेक्शन लेता हूँ। टिहरी आप कह रहे हैं आंसर, अब मैं कैसे कह दूं कि आप बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं, लेकिन जहां तक मुझे जानकारी मिली थी, मुझे पौड़ी गढ़वाल बताया गया था, तो आप देख लीजिए पौड़ी इसका आंसर है। नेक्स्ट आगे की ओर बढ़ते हुए आगे की ओर बढ़ते हुए, मोरध्वज प्रसिद्ध किस लिए है? मोरध्वज क्वेश्चन नंबर 29, 29। मोरध्वज का नाम सुना होगा आप लोगों ने। B Kamlesh Yadav ji, archaeological site, स्थल, बिल्कुल ठीक आंसर है। आगे बढ़ते हुए, खजुराहो मंदिर किसने बनवाए थे? खजुराहो, खजुराहो। देखिए स्टूडेंट्स, आपने चंदेल शासकों का नाम सुना होगा। एक चंदेल शासक विद्याधर भी था जिसका गजनवी के साथ युद्ध हुआ था, चंदेल। ये जो साबरमती आश्रम है इसका वास्तविक नाम क्या है? साबरमती आश्रम, जिसकी स्थापना गांधी जी ने की थी। प्लीज क्वेश्चन का नंबर डालते रहिए। क्वेश्चन नंबर 31 का डी आप कह रहे हैं दांडी आश्रम, लेकिन इसका राइट आंसर 31 का बी इसका आंसर है सत्याग्रह आश्रम। जैसे दांडी मार्च की बात करते हैं तो गांधी जी ने 12 मार्च को साबरमती आश्रम से ही इसकी शुरुआत की थी। ठीक है, अब हम फिर आगे बढ़ते हैं। देखिए, ब्रिटिश सरकार ने किस तिथि को भारत को पूर्ण शासन देने की घोषणा की थी? देखिए 20 फरवरी 1947 को लेबर पार्टी के क्लीमेंट एटली, जो देश आज़ाद हुआ उस समय प्रधानमंत्री थे, उसने ब्रिटिश हाउस कॉमन में घोषणा की थी कि हम भारत को, बोलो आंसर, चलो राइट आंसर आ गया है, 30 जून 1948 तक भारत को आज़ाद कर देंगे, लेकिन हम भारत आपस में ही लड़ने लगे और वो छोड़कर चले गए। 33 कौन सुल्तान था जिसने प्रथम बार हिंदू ग्रंथों का फारसी में अनुवाद कराने का कार्य प्रारंभ किया? तो स्टूडेंट्स मैं बताना चाहूँगा, अगर हम फिरोज तुगलक की बात करते हैं, अकबर ने भी कराए हैं, है ना, सिकंदर लोदी ने भी कराया है, है ना, फरंगे सिकंदरी और लज्जत सिकंदरी का फारसी में ट्रांसलेट कराया था, है ना। फरंगे सिकंदरी आयुर्वेद से संबंधित था, गज और लज्जत सिकंदरी संगीत से। लेकिन फिरोज तुगलक ने कांगड़ा के ज्वालामुखी मंदिर पर आक्रमण किया, 1200 संस्कृत के ग्रंथ लाया और उनमें से एक को छोड़कर से इसमें आग लगा दी और एक का फारसी में ट्रांसलेट दलाइल फिरोज शाही नाम से कराया था। ओके राजेंद्र गिरी जी welcome, काफ़ी लोग मेरे साथ इस समय जुड़ चुके हैं। तो डी इसका आंसर है।
अब देखिए, अकबर के शासनकाल में सबसे बड़ा स्वर्ण सिक्का कौन सा था? तो देखिए, अगर हम बात करते हैं असरफी की, इसे तो अकबर ने नहीं, शेरशाह सूरी ने चलाया था। ये जो कई बार पूछता है कि इस सिक्के की विशेषता क्यों थी, क्या थी, तो ये चकोर सिक्का था, ये चांदी का, इलाही सोने का है और ये गोल था और ये शहंशाह लिखा है, जबकि इसका प्रॉपर नाम आता है संसद। संसद ये सबसे बड़ा था, सबसे बड़ा है, बड़ा सिक्का था और उत्तराखंड पीसीएस में पूछा जा चुका है। देखिए, अगर हम सिल्क रूट की बात करते हैं तो यहाँ चार शासकों के नाम दिए हैं। Question number 35, Asha Arya ji please question का नंबर डालते रहिए। तो सिल्क रूट आपने देखा भी होगा, एक नाथुला पास है सिक्किम में। तो ये जो कनिष्क था, कनिष्क के राज्य से सिल्क रूट गुजरता था और ये रोम तक जाता था, जिससे कनिष्क मनमाना टैक्स लेता था। यही कारण था कि इसका राज्य धनी हो गया और भारतीय इतिहास में सबसे शुद्ध और भारी सोने के सिक्के कनिष्क ने चलाए थे। संविधान में अवशिष्ट शक्तियां, इंग्लिश मीडियम वालों ध्यान देंगे, अवशिष्ट शक्ति को हम रेजिडरी पावर कहते हैं और रेजिडरी जो पावर होती हैं बताइए किसके पास होती हैं? 36 का बी कह रहे हैं आप संजय चौहान जी, और बिल्कुल राइट आंसर दे रहे हैं, केंद्र सरकार के पास होती है। किस संविधान संशोधन के द्वारा शिक्षा का जो विषय राज्य सूची से समवर्ती सूची में रखा गया? देखिए, कॉन्क्रीट लिस्ट में रखा गया, पहले स्टेट लिस्ट का विषय होता था, तो 37 का आप डी कह रहे हैं, लेकिन गलत आंसर है। सी इसका आंसर है। 42 अमेंडमेंट 1976 में हुआ था, तो इसके द्वारा एजुकेशन, इसके द्वारा फॉरेस्ट और इसके साथ साथ सेंसस कंट्रोल यानी जनसंख्या नियंत्रण या फैमिली प्लानिंग कह सकते हैं, तीनों को एक साथ रखा गया था। जनहित याचिका यानी PIL, public interest litigation, जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों में दायर की जा सकती है, इसका कॉन्सेप्ट भारत ने किससे लिया है? प्लीज कोऑपरेट कीजिए, कोऑपरेट कीजिए, पेपर बड़ा है, साथ दीजिए मेरा। क्वेश्चन नंबर 38 का सी कह रहे हैं, लेकिन कुसुमलता पोखरिया जी आपका राइट आंसर है, यूएसए से लिया है। ये जुडिशरी से संबंधित है और जुडिशरी से संबंधित जो कुछ भी है उसका कॉन्सेप्ट हमने अमेरिका से लिया है।
भारत के राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है उससे संबंधित यदि कोई कंट्रोवर्सी होती है तो ऐसी स्थिति में कैंडिडेट जो हारने वाला है, है ना, राष्ट्रपति के इलेक्शन में जो इलेक्ट्रल कॉलेज बनता है, निर्वाचक मंडल, उन 10 सदस्यों की सिफारिश पर इस वाद को वो सुप्रीम कोर्ट ला सकते हैं, चाहे प्रेसिडेंट का इलेक्शन हो चाहे वाइस प्रेसिडेंट का हो, लेकिन उस दौरान राष्ट्रपति के पद पर रहते हुए जो भी उन्होंने काम किया है वो सब सही माना जाएगा। देखिए, लोकपाल बिल, अम्बुड्समैन बिल भारत की संसद में पहली बार जो लाया गया था, क्वेश्चन नंबर 40, 60 क्वेश्चन है, प्लीज कोऑपरेट कीजिए। क्वेश्चन नंबर 40, लोकपाल, ये 1968 है, ये ध्यान रखना, 68 में इसको लाया गया था। अब मैं आगे की ओर बढ़ता हूं। संसदीय सरकार जिस सिद्धांत पर कार्य करती है वह क्या है? देखिए, भारत सरकार की एक विशेषता है वो हमारे संविधान की, यहाँ पर पार्लियामेंट्री सिस्टम है और इस सिस्टम को हमने जो लिया है वो ब्रिटेन से लिया है। तो संसदीय सरकार की विशेषता ये होती है, यहाँ पर आप लोगों को कंफ्यूज करने के लिए लैंग्वेज के साथ छेड़छाड़ कर दी गई। देखिए, आपने Kamlesh ji separation of power indicate किया है ए राजेंद्र गिरी जी, लेकिन वो गलत हो जाता है। देखिए, भारत में संघीय व्यवस्था है, यानी यूनियन गवर्नमेंट है, तो उसमें शक्तियों का विभाजन होता है और दोहरी सरकार होती है। ये इसका आंसर नहीं। संसदीय सरकार का मतलब होता है यहाँ कार्यपालिका और विधायिका, यानी एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेटिव एक दूसरे के समन्वय और सहयोग, यानी कोऑर्डिनेशन एंड कोऑपरेशन के सिद्धांत पे काम करती है। तो इसका जो राइट आंसर दिया गया है ये है। देखो, घनिष्ठ संबंध लिख दिया, लेकिन घनिष्ठ संबंध कैसे हो सकता है? घनिष्ठ तो नहीं है, लेकिन इसका यही आंसर आ रहा है। अब मैं लेकर चलता हूं यहाँ पर एक क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, एवरेज का क्वेश्चन है। एक कक्षा में 22 विद्यार्थी हैं, औसत आयु कितनी है? 21 है, यानी 22 × 21 इक्वल टू कितना होता है? पहले इसको देख लेते हैं, इनका टोटल वेट कितना है, इतना। फिर एक शिक्षक की आयु सम्मिलित करने पर, यानी 22 विद्यार्थियों की जगह अब कितने हो गए हैं? 23। 1 किलो एक वर्ष की आयु बढ़ जाती है, यहाँ कितने हो गए हैं? 22। तो देखते हैं इनकी टोटल इतनी है, इसमें से मैं यदि इसको माइनस करता हूँ तो क्या आता है? 44, 44 आता है।
तो 44 इसका आंसर डी है। बहुत ही इजी सा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया था, डी इसका आंसर है। फिर यहाँ पर दिया है, यहाँ ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, के एन और एक्स का भाई है। ये जो के है, के ये कंफर्म है, ये पुरुष है और ये एन और एक्स का भाई है। एन और एक्स का भाई है के, ये कंफर्म है, लेकिन एक्स और एन पुरुष है या महिला नहीं पता है। वाई एन की माता है, इसकी जो माता है वाई है, ये माता है। जेड के का पिता है, इसका पिता कौन है? जेड। तो इसका मतलब ये पति पत्नी हो गई। तो कौन सा कथन सही नहीं है? के जेड का पुत्र है, बिल्कुल राइट है। वाई जेड की पत्नी है, बिल्कुल ठीक है। एन चलो सदैव एक्स का भाई है, एन एक्स का भाई बिल्कुल कंफर्म नहीं है। जेड एक्स का पिता है, जेड के का पिता है, ये भाई बहन है तो इसका भी पिता है, तो इसका आंसर सी आ गया है। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक क्वेश्चन आपको दिया गया है, इस क्वेश्चन को आप जब करेंगे तो आप क्या करेंगे, इन तीनों का एलसीएम निकालेंगे, 8, 6 और 12। इनका जो एलसीएम होता है 2 से काटूंगा मैं तो 4 3, यहाँ पर क्या आएगा 6। फिर मैंने 2 से काटा तो यहाँ 2 आ गया, ये 3 हो गया और यहाँ 3 आ गया। फिर मैं 2 से काटूंगा तो 1 3 और 3। अब मैं 3 से काटूंगा तो ये भी क्या होगा 1 1 1। तो इनको मल्टीप्लाई, 2 दूनी 4 दूनी 8 तिया 24, ऐसे आ गया। तो यहाँ पर देखिए इन ऐसे ये आया इनका एलसीएम। ऐसी कोई संख्या नहीं है जिस एक ही संख्या से सारे कट जाएं या दो कट जाएं, तो इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। 14 × 5 70 आता है, तो इसका आंसर 70 आ जाएगा। ये जो क्वेश्चन दिया गया है क्वेश्चन नंबर 45, इसको आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 स्टूडेंट, इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है, ये 7 + 3 और -1, तो यहाँ 9 आ गया। तो 8 + 2 10 -1 करेंगे तो ये आ जाएगा, तो 6 + 1 7 -1 करेंगे तो 6 आ जाएगा। इसमें भी यही आंसर है। चलो डायरेक्शन का क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक, आप देख लीजिए कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में। तो ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन आपको कराया नहीं जा रहा है, ठीक है, आप देख लीजिए बिल्कुल भी, या चलो चलो देख लेना। ये जो दक्षिणावर्त होता है इसे हम क्लॉकवाइज कहते हैं और वामावर्त को एंटी क्लॉकवाइज। ये आंसर आएगा, कर लीजिए। आप देखिए यहां पर उत्तराखंड का क्वेश्चन दिया है 47 में मरणोपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किए जाने वाले मेजर सोमनाथ शर्मा किससे संबंधित थे? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पूछा भी गया है आप लोगों से। Major Somnath Sharma, Gorkha rifle, Garhwal rifle, Dogra regiment या कुमायूं रेजिमेंट। धर्मेंद्र पंवार जी का आंसर डी आ रहा है और डी कुमायूं रेजिमेंट बिल्कुल ठीक आंसर आप दे रहे हैं, कुमायूं रेजिमेंट से संबंधित थे। कत्यूरियों की दरबारी भाषा क्या थी? कत्यूरी डायनेस्टी की बात कर रहे हैं, कत्यूरी, और कत्यूरियों की जो दरबारी भाषा थी, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, ये पिछली टेस्ट सीरीज में भी संभवतः दिया गया था। तो कत्यूरियों की जो भाषा है बिल्कुल संस्कृत आप कह रहे हैं, ये इसकी भाषा थी। देखिए, दारमा और व्यास घाटियों को जोड़ने वाला एक पास है उत्तराखंड के अंदर, उस पास का नाम क्या है? Question number 49, Asha ji, Dharmendra Panwar, Rajendra Giri, miss MR Kamlesh Yadav. A आप कह रहे हैं सिमला, नीतीश जी ए, और सिमला बिल्कुल राइट आंसर दे रहे हैं। चलो चलो चलो, एक मिनट कुछ बताना चाहूँगा। पेपर बनाते हैं तो मुझे भी मेहनत करनी पड़ती है। पेपर बीच में इसलिए लिए जाते हैं जिससे आप अपडेट रहें। मेरी बहुत ही उत्सुकता रहती है आपके परफॉर्मेंस को देखने के लिए। पेपर समय से पहले लिए जा रहे हैं, इससे आपको भी पता लग जाता है कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। यदि आप कहीं ना कहीं लैक कर रहे हैं, कोई लूप होल है, तो अभी इतना समय आपके पास है कि उस समस्या का समाधान आप कर सकते हैं। तो प्लीज़ लगे रहिए, jeet ias की टीम सदैव आपके साथ है। देखिए, प्रजामंडल 1939 था शायद, मेरा सब्जेक्ट नहीं है, तो इसकी स्थापना जो की थी श्रीदेव सुमन ने की थी, और इसका जो उद्देश्य था वो क्या था? तो जब यहाँ भूख हड़ताल पर बैठे थे वो, तो 84वें दिन वो शहीद हो गए थे। जैसे 64वें दिन जतिन दास शहीद हुए थे, और जिस प्रकार एक कांग्रेसी नेता थे 1949 में जो राज्य पुनर्गठन आयोग बना था कि भाषा के आधार पर राज्यों का गठन होना चाहिए, श्री रमालू, श्री पटाभी श्री रमालू, वो भी 56वें दिन शहीद हुए थे। तो इनका जो उद्देश्य था, जो टिहरी राज्य है यहाँ का कुशासन था, अन्याय का प्रतीक हो चुका था, तो इसका उद्देश्य ये था उसका विलय करना। ये सभी को पता है, कैलाश मानसरोवर की जो यात्रा है हम प्रवेश लिपुलेख पास से करते हैं।
अब देखिए, कौन उत्तराखंड में रेल यातायात का अंतिम बिंदु नहीं है? क्या काठगोदाम? ये आप जानते हैं कि काठगोदाम जो है, काठगोदाम अंतिम बिंदु है। ऐसे ही कोटद्वार भी है और देहरादून। लेकिन डिस्ट्रिक्ट हरिद्वार में जो लक्सर है, लक्सर अपने आप में एक जंक्शन है, ठीक है, लक्सर। तो लक्सर जो है ये अंतिम बिंदु नहीं है। नंदोर दून किस जनपद में है? नंदोर घाटी का भी नाम सुना होगा, नंदोर बड़ी चर्चा में भी रहती है। तो नंदोर, उधम सिंह नगर, नैनीताल, हरिद्वार या गढ़वाल। Question number 53, question number 53, 60 question है। तो ए कह रहे हैं उधम सिंह नगर, संजय जी भी हाँ, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा नंदोर जो दून है ये डिस्ट्रिक्ट नैनीताल में है और हल्द्वानी काठगोदाम के पास है। सॉरी, ये नहीं है इसका आंसर, नैनीताल इसका आंसर है। आगे बढ़ते हैं। उत्तर काशी का हिस्टोरिकल नेम क्या है? उत्तर काशी <coughs> उत्तर काशी, तो आपने सुना होगा, बिल्कुल सही आंसर संजय चौहान जी दे रहे हैं यहाँ पर, बड़ा हाट। आप आगे बढ़ते हैं। मानोदय काव्य की रचना किसने की थी? तो देखिए, ज्योतिषाचार्य की उपाधि जहांगीर ने उन्हें दी थी और भरत कवि नाम आता है, भरत कवि। बंद अर्थव्यवस्था यानी क्लोज इकोनॉमी, क्लोज जो इकोनॉमी होती है, इकोनॉमी ये किसे कहते हैं? देखिए, इसका मतलब होता है, क्लोज इकोनॉमी का मतलब होता है जहां पर ट्रेड नहीं होता। ट्रेड भी दो चीज से मिलकर बनता है, एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट। जहां पर ये नहीं होता। अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं और समाप्ति की ओर बढ़ते हुए उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। श्वेत क्रांति यानी दूध से संबंधित है और इसी से संबंधित आपने नाम सुना होगा ऑपरेशन फ्लड, एक प्रोग्राम भी चलाया गया था। इसकी शुरुआत गुजरात में एक जगह का नाम है आनंद, वहां से की गई थी और डॉक्टर वर्गीज कुरियन, ठीक है, ये है। MS Swaminathan ये ग्रीन रिवॉल्यूशन लाए थे और ये अमेरिका के साइंटिस्ट हैं जिसका विश्व स्तर पर अमेरिका के हैं, वो लाए थे। जो पंचायत द्वारा टैक्स लगाया जाता है, कौन सा नहीं लगाया जाता?
नहीं, कौन सा लगाया जाता, क्या सेल टैक्स है या कस्टम ड्यूटी है या भू राजस्व या मेलों पर जो कर लगता है? तो इसका भी आंसर नितेश जी दे रहे हैं डी, और बिल्कुल सही आंसर आप दे रहे हैं। अब दो क्वेश्चन, मेमोरी शब्द किससे संबंधित है? कंप्यूटर के क्वेश्चन है। मेमोरी का जो संबंध है वो किससे संबंधित है, आप मुझे बता सकते हैं? 59 का बी कह रहे हैं, ऑब्वियसली 59 बी इसका आंसर है, स्टोरेज से संबंधित होता है, स्टोरेज, स्टोरेज। और लास्ट क्वेश्चन, टिक्का जो बीमारी है किस फसल पर लगती है? देखिए इस तरीके के रैंडम क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 60, क्वेश्चन नंबर 60 और लास्ट क्वेश्चन है, आप सी कह रहे हैं टिक्का। कमलेश जी मूंगफली खाते होंगे और मूंगफली पे टिक्का टिक्का लगता होगा, लेकिन कमलेश जी आंसर गलत है। इसका आंसर पेड़ी है, धान, धान से संबंधित है। तो आज की ये क्लास यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है और मैं उम्मीद करूँगा कि आप अच्छे से पढ़ाई करेंगे। मेरी आप लोगों के लिए शुभकामनाएं, आप बेहतर प्रदर्शन करें। Okay, thank you.